आकाश्वाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादिशीक समाचार नमस्कार समाचारों के साथ मैं दीपा सिंग पहले मुख्य समाचार महराष्ट विधानसभा चुनाव में भाजपा शिवसेना गडबन्धन को बहुमद हर्याणा में निर्दलियूं के मदद से सरकार बना सकती है भाजपा जाबुआ विधानसभा उपचुनाव में जीत के साथ राज़में कॉंग्रस सरकार के सिती और मस्बूत हुई महराष्ट में भाजपा शिवसेना गडबन्धन ने सत्ता बरकरा रखी है और हर्याणा में भाजपा सबसे बड़ी पाटी के रोप में उपरी है 288 से दस्यों की महराष्ट विधानसभा में सत्तारोन गडबन्धन ने 161 सीटें जीती है कॉंग्रिस और राश्टवादी कॉंग्रिस पार्टी गडबन्धन को 98 सीटें मिली है बाकी 39 सीटें छोटे दलों और निर्दलियों को गई है मुख्यमंत्री दीवींद प्रणनवीस ने कहा है कि 2014 के मुकाबले कुछ कम सीटें मिलने के बावजूद भाजबा को बहितर जनादेश मिला है वो हर्याणा में सभी 90 विधानसभा सीटों के नतीजे खोशित कर दिये गए है भाजबा 40 सीटे लेकर सबसे बड़ी पार्टी के रोप में उभरी है लेकिन उसे बहुमत के आकड़े से 6 सीटे कम मिली है कॉंग्रिस ने 31 सीटों पर जीत हासिल की है जिननायक जनता पार्टी को 10, इंडियन नैशनल लोगदल और हर्याणा लोगहित पार्टी को एक-एक और निर्दलियों को 7 सीटे मिली है यहाँ भाजबा निर्दलिये विधायकों की मदद से सरकार बना सकती है देश की विभिन राज्यों की क्यावन विधान सबा सीटों पर हुए उप्चुनाव में भाजबा ने 17 और कॉंग्रिस ने 14 सीटे जीती है दो लोग सबा सीटों पर हुए उप्चुनाव में लोग जिन्शक्ति पार्टी और इनसीपी ने विजय हासल की जाबवा विधान सबा सीट के लिए हुए उप्चुनाव में कॉंग्रिस प्रतियाशी और पूर्विकेंद्री मंत्री कांतिलाल भूरिया ने अपने निकर्टम प्रतिजिंदी भाजबा के भानु भूरिया को 27,804 बोटों से हराया मुख्यमंत्री कमलातनी श्रीभूरिया को जीत पर बठाई देते वे शेत्र के मद्दाताओं और पार्टी कारिकरताओं की प्रति आभार जताया है उदर भाजबा प्रदेश अद्रकेस सिंग ने जहाबवा विधानसभा उपचुनाओं में पराजे स्विकार करते वे कहा है कि उनकी पार्टी जनता के आदेश का सम्मान करती है कॉंगर्स पृतियाशि केस जीद के साथ ही प्रud Alliance में कॉंगर्स सरकार की सिती मसबूत हो गई है इस विजे के साथ ही विधान सभा में कॉंगर्स विधायकों की संख्या 115 हो गई है जो 230 सदसिय विधान सहवा में बहूमत 117 क्याकड़े से सिर्फ एक कम है गत वर्षवे विधानसभा चुनावे कॉंग्रिस को इश्पष्ट बहुमत नहीं मिला था निर्दलिय विधायकों के सहारे कॉंग्रिस ने सरकार बनाई थी फिलहाल सरकार को चार निर्दलिय विधायक एक सपा और दू बसपा विधायकों का समर्थन प्राप्त है निर्दलिय विधायकों में एक प्रदीब जैसवाल सरकार में खनिच मंत्री है प्रदान मंत्री नरींद्र मूदी आकाश्वानी सीर अविवार को सुबह 11 बजे मन की बात कारिक्रम के जरीए देश और विदेश की लोगों के साथ अपने विचार साजा करेंगे ये मन के बात कारिक्रम का 58 एपिसोड होगा ये कारिक्रम आकाश्वानी और दूरशन के संपूर नेटवर्क से प्रसारित किया जाएगा साथे आकाश्वानी की वेबसाइट www.newsonair.com और News on AIR मोबाईल एप पर भी उपलब्ध होगा ये कारिक्रम प्रधार मंत्रे कार्याले, सूचना और प्रसारण मंत्राले, आकाश्वानी और दूरशन के यूट्यूब चैनल से भी लाइब प्रसारित होगा आकाश्वानी भुपाल की प्रादेशिक समाचार एकांज दुआरा महात्मा गांधी की एक सोपचासवे जैनती वर्ष के मौके पर बापो की प्रदेश यात्राओं पर आधारित विशेश रंकला, मध्य प्रदेश में महात्मा हर शनिवार को प्रसारित की जा रही है कल इस कारिक्रम के तीसरी अंक में आप बापो के बुर्हानपुर प्रवास के संस्परण सुन सकते हैं ये समाचार आप आकाश्वानी भुपाल से सुन रहे हैं हमारे समाचारों को आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के नुसार सुन सकते हैं ये समाचार बुलिटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेस्बुक पर EIR News भुपाल पेज पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट newsonair.nic.in पर या EIR News आप पर भी ये समाचार सुन सकते हैं। समाचारों में एक बार फेस्ट स्वागत हैं। प्रदीश सरकार ने खरीब वसल E. उपारजन पर पंचियन के अंतिम तारीक 30 सक्टूबर तक बढ़ा दी है। किसान कल्यान और क्रिशी विभाग द्वारा जारी निर्देश में बताया गया है कि किसानों को E. उपारजन पोटल पर मग्का, सोया बीन, मूंग, उरद, अरहर, मूंग, फली, कपास, तिल और रामतिल उत्पादा किसानों के सबधा को ध्यान में रखकर ये निन्ने लिय पहली पंचेन के अंतिम तारीक 23 अक्टूबर नधारित की गई थी रोशनी की तियोहार, दीपावली के पांच दिवसिये पर की शुरुवात आज धनतेरस से हो रही है जानकारों के निसार इस वर्ष धनतेरस की दिन शुक्र, प्रदूश और धन त्रियोदशी का महायोग बन रहा है इसमें शुपकार और खरीदारी सम्रद्धी होगी धार्मिक मानिताओं के नुसार कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी के दिन धंतीरस में भगवान कुभीर को प्रसंद किया जाता है मानिता है कि धंतीरस के दिन ही भगवान धन्वंतरी का जन्म हुआ था आगर मालवा से हमारी समवार दाता ने बताएं कि जिले में भी लोगों ने धंतेरस पर अपने घरों और प्रतिष्ठानों की आकरशक सजावत की है ग्रहकी के लिए बाजार पूरी तिरसे सच गये हैं धंतेरस पर बरतन, कपड़े, वाहन, इलेक्ट्रोनिक उपकरण और आभूशनों की दुकानों पर खरीदारी करने वाले ग्रहकों की भारी भीड रहेगी अनुपूर जिले में एक अनोखी पहल एक दीपक बेठियों के नाम चलाई जा रही है प्रधानमंत्री नरीन रपोधी ने पिछले दिनों बन के बाद कारिकरम में इसके लिए अपेल की थी क्या है ये पहल और अनुपूर जिले में इसको लेकर क्या किया जा रहा है सुने इस विशेश रेपोर्ट में इस पहल के अंतरगत जिले की महिला एवं बालविका सुभाग की अधिकारी कारिकरताओं के अलावा जिले की सम्मानी लोगों ने आम जनता से अपेल की है कि इस दिवाली एक दीपक बेटियों के जीवन में प्रकाश लाने के लिए जरूर जलाएं पूर्विधायक अनुपुर रामलाल रोतेल ने इस दिवाली के दौरान घर की लक्ष्मी बेटियों की नाम का दीपक जलाकर उनका जीवन प्रकाश में करने का आवान किया है वही इस दिवाली के दौरान महिला एंबाल विकास भाग द्वारा बीटी बचाओ बीटी पढ़ाओ यूजना के अंतरकत विभिन गतिविधियां आयोजित की जा रही है महिला सशक्तिकर नदिकारी मंजूश शर्मा ने बताया है कि जिस तरह से दीपक में प्रकाश होता है उसी तरह से बेटियों के जीवन में खुशियां आये और प्रकाशवान वो रहे है साथ ही हम इसके साथ एक मोहिम कर रहे हैं इस समय मिठाईयों का सभी वर्गों में अत्यंत प्रचलन रहता है तो हम पेड़े और वर्फी में भी बेटी बचो बेटी पढ़ाओ की सील लगा रहे हैं ताकि ये हमारा संदेश आम जन तक पहुँचे वाकई ये पहल सराहनी है इस पहल की सरिये बीटियों की जीवन को प्रकाश में बनाया जाएगा अनुपुर से अजीत मुश्रा के साथ भूपाल से मैं दीपा सिंग जिन संपर्क मंतरी पीसी शर्मा ने कलरासनी भूपाल के कलिया श्रोद मैदान पर ताल मोहतसव का भूई पूजन किया मोहतसव में 6-24 नवंबर तक विभिन ने खेल कूद गजविधियों के साथ होट एर बलून आदी अन्य रोवांचक कारिक्रम आयोजवित किये जाएंगे अब कुछ समाजार सिंग्षेप में बिन में उज़ा मंतरी प्रिवत सिंग्ने अधिकारियों को नर्देश दिये हैं कि दिवाली के त्योहार के मद्दे नजर 25-39 अक्ट्यूबर तक पूरी प्रदेश में निर्बाद विध्युत आपूर्थी सुनिश्यत की जाए कट्नी में प्रधान मंतरी आवास यूजना ग्रामीड के अंतरगत आज 500 हित ग्राहियों को आवास की चाभी सौपी जाएगी शुपुरी सिले में रन्नौद रोड पर कल शाम एक ट्रेक्टर के वलट जाने से एक विक्ती की मौत हो गई जबकि पांच आने लोग खायल हो गए राइसेन में कल एक 30 रफतार डंपर ने तीन बाइक सवारों को रौन दिया इस तुर्खटना में बाइक सवार पिता फुत्री की मौके पर ही मौत हो गई शिवपुरी सिले में आज चौथे राश्री आयूर्वेड दिवस और धनवंत्री जयनती के उसर पर निशुल्क आयूश शिकित्ता शिवर्का आयूचुन किया जा रहा है अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर महराश्रो विधानसभा चुनाव में भाजपा शिवसीना गडबन्धन को बहुमत हरियाना में निर्दलियों की मदद से सरकार बना सकती है भाजपा जाबवा विधानसभा उप चुनाव में जीत के साथ राज़मे कॉंग्रिस सरकार के सिती और मस्बूत हुई प्रोदेश में खरी फसलों की खरीदी के लिए यू पार्जन पंजयन की तारीख 30 अक्टूबर तक बढ़ाए गई हमारी विशेश रंकला मध्रदेश में महात्मा में कल सुनिये बापू के बुर्हानपूर प्रवास के संस्मरन और दीपावली के पांच दिवसी पर्व की शुरुवात आज धंदेरस से होगी इस बुलिटिन में इतना ही आकाईश्वानी भूपाल से अगला प्रादेशक समाचार बुलिटिन सुनिये दो पार दो बच के तीस मिनिट पर नमस्कार